इसी प्रकार अन्य प्रशंगों को स्रवन करने के लिए माराज स्री के एक मात्र अधिकृत ओफिस्यल यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को अवस्य दबा दे एक वाराजन कथा करने उडिसा गए रात को मैंने फोन किया का हो कथा भई बहु बली पानी पड़ गया तो कोई आया है नहीं कोई आया नहीं आया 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 आप तीन गंटे कथा कानने गए हो कथा गाओ तो बेवस्था नहीं थे हमने कहा हनमान जी के मंदिर में गाओ कथा करने कहे तो कथा करिए कोई आएगा जाएगा ये वक्ता कोई इसका ध्यान नहीं रहना कोई आएगा नहीं आएगा हम लोग पहले गाते थे तो कोणू नहीं रहते थे क्या करना कथा गाने आए, नव दिन कथा गाएंगे हमारी मा कहती थी कि कथा गाने गए तो नव दिन बाद ही लवटना, बीच में आना मत जिसलिए गए हो, वो करके लवटना, यही साधना है तो आप में से जो गाएगा उसके घर में स्वयम मंगलवाता बरन बन जाएगा घर में महराज बड़ी शांती है, जब शांती होगी तो आम भी काएंगे ना आप काओगे तभी शांती होगी, शांती होगी तो नहीं काओगे काओगे तो शांती होगी, आप काके देख लो और जहां मय में हो जाता है वहाँ शांती नहीं हो जाता है मय में शांती नहीं है मय में तो तो हो जाता है तो ने किया तो ने किया देखिए जिसके जीवन में आविश है जिसके जीवन में आक्रोश है जिसके जीवन में अन्यथा परिवेश अकारण उसके लिए कथा दवा है यह दवा खाईए यह दवा पीजिए आवेश आकर्व सवसांत होगे जादे सोचने का काम नहीं यह मानस की कथा मानस को निर्विकार कर देती है आगे के कांड का नाम है अयोध्या कांड अयोध्या कांड मने हमारी युवानी की अवस्था युवा अवस्था कई माई बाप ऐसा सोचते हैं कि संतान का व्याह हो गया तो उसको थोड़ा अराम करने दिया जाए अच्छा व्याह हो गया युवा वस्था है तो अराम करेगा फिर काम कब करेगा देखो जिसको भी युवा वस्था में अराम की आदत लग गई ओ तो बुढ़ापा उसका बहुत दुखी हो जाता है युवा वस्था आराम के लिए नहीं युवा वस्था तपने के लिए अराम क्या होता है जी अराम मने खापी के सोय रहो घर वाले काम करें आप उठो तो ड़कार लें बस चार बज गया चाय लो इसको अराम कहते है अराम मने जीवन में कर्मनिता बढ़नी चाहिए कर्मठता हमारा वरण करें हम उसका न करें कर्मठता आने चाहिए यही से अयोध्या कांड प्रारंब होगा जब से प्रभु विवाह करके आए भाईयों समेत अयोध्या जी में नित नवीन आनंद हो रहा है नगर के नरनारी सब गदगत हैं सब के भाव यही है राम जी जेष्ट हैं स्रेष्ट हैं योग्य हैं महराज यो राजपत पर बैठा दे प्रजाकी भावनाओं को महराज ने समझ लिया गुर्दे भगवान से निवेदन किया प्रभु कब मोहुरत है जब राम जी को यो र पूझते हैं स्तुदिन सुमंगल तब ही जब राम हो ही जुवराज जब राम जी जुवराज पत्पर बैच जाएं तब घड़ी शुभए सथ्य संकल्प का महुरत न हो सथ्य संकल्प कब संपन करना है इसका कोई महुरत विचार न करिए जब आ गया तब कर डालिए नहीं तो किराय का घर है कई लोग संकल्प लेते हैं और संकल्प लेते ही विदा हो लेते हैं आप कोई योग यह हो तो संकल्प को पूर्ण करें नहों तो फिर संकल्प साथ जाएगा अगले जन्म में पूर्ण होगा राम जी को क्यों वैसा कहा क्योंकि विविशन जी ने कहा है ना आगे के कांड़ों में सुन्दरकांड में राम सत्य संकल्प प्रभभ राम जी सत्य संकल्प भी है राम जी सत्य संकल्प नहीं लेते हैं राम जी जो संकल्प लेते हैं वो सत्य ही हो जाता है अन्यथा अर्फन करिएगा संकल्प ही राम जी वही लेते हैं जो पूर्ण हो सके चाहि जो संकल्प ने लेना चाहिए हम ऐसा करेगे गुरु जिन कह दिया तर्छाण विशेक होना चाहिए नहीं देखे गुरु आज्ञा में तर्क वितर्क नहीं करना चाहिए गुरु माने होता है प्रकाश परम प्रकाश तो वहां तर्क वितर्क नहीं जी जो आज्ञा अब जहां तर्क वितर्क है वहां विचार आ गया जब गुरु जी ने कहा था परसों की कथा में विश्वा मित्र समय सुभजां बोले अति सनेह मैबां उठवु राम भन्जवु भवचापा मेटव होता जनक फरीता तो भगवान ने विचार किया इतने इतने बीर लोग न तोड़ पाए न जाने हमसे तूटे की न तूटे राम जी ने विचार तो नहीं किया विचार करना हमारे स्रेष्ट का कारिया है हमारा कारिया नहीं है मैं सभी से ये बात कहता हूँ विचार करना अपने स्रेष्ट के उपर डालो भारत में इस संसकार की कमी आई है हम स्रेष्ट मानते ही नहीं किसी को हमसे बड़ा कवन जिस परिवार में स्रिष्टत्व का वाता बरण नहीं है उस परिवार में संसकार बीड़ियों बीड़ियों नहीं आएगा कदाप नहीं आएगा और स्रेष्ट को सर्वकाल त्याग में रहना चाहिए माउन रहना चाहिए हैर विशय पर बोलना भी नहीं चाहिए तभी तो स्रेश्ट है बड़ी अच्छी बात किसे ने पूछा महराज गुरु वशिष्ट भगवान जब जानते थे कि राम जी को चवदर वर्ष का वन हो जाएगा भरत जी मनाने जाएंगे तो उन्हों ने चक्रवर्ती जी को क्यों वनमती दी कि आप ते लग की तैयारी करिए अरे भाईया गुरु जी से तो केवल पूछा ही गया उनकी मानी कहा गई गुरु जी ने साब कहा सुनन रिप जासु बिमुख पच्छिता ही जासु भजन बिनु जरैनी नया भयव तुम्हार तनय सुईस्वा राम पुनेत प्रेम अर्नुगा पवित्र प्रेम के साथ ही पवित्र प्रेम के पीछे पीछे ही वो चलते हैं ऐसे राम जी जिनसे बिमुख होकर जीव को पच्छाता होता है जिसकी भजन मिना ताप नहीं समापत होता तरताप वो जगदीश आपके पुत्र होके आए महुर्त क्या देखना सुधन सुमंगल तमही जब राम हो ही जवराज बुलाते पकड़ के तिलक कर देते कर देते नहीं किये गुरु जी की नहीं मानी गई हम सुन तो लेते हैं गुरु जी की लेकिन योजना अपने तरीके से बनाते है यह तो पूछो मत पूछो तो हर बात मानो चक्रवर्ती महराज नहीं माने तो उत्पात आ गया समय देना ही नहीं था समय को निश्चय करना ही नहीं था प्राता काल सुर्य भगवान की आगमन पर वुशा खाल में गुरदय भगवान तेलक करेंगे कई बार हम कथाओं में रहते हैं यहां तो कमल हम जो कहते हैं वो सुन लेते हैं बाबा दिन भर किसी से न मिले तब तक उसका दमाद आ गया महराज हमारा दमाद आया है भाई आप तो कह रहे को किसी से मिलने नहीं है अरे दमाद है ना नहीं मिलेंगे नरज हो जाएगा अशा ले आओ अब बाबा जी अपना चंदर फंदर लगा के फिर बैठे के दमाद आया है भाई तो जो जजमान होता है वो अपने को डाउन से कम नहीं समझता है प्रकाश में और मैं मैं तो बिचित्र कथा वाचक हूँ मैं अपने अलावा किसी की नहीं सुनता पूरा देश जानता है मेरे लाला को जो अच्छा लगता है केवल वही करता हूँ मैं किसी यजमान भजमान की बात में नहीं मानता मेरी सखामंडली जानती है उनको जो अच्छा लगेंगे वही वो कहेंगे वही वो करेंगे राई बढ़े नितिल घटे सिर्वादे